और गड़वा में इन दिनों एक चोर पुलिस के लिए चुनोती बन गया है आपको बताएं कि ये कई जगों पर चोरी कर चुका है और एक ही अंदाज में कर चुका है चोरी सिसी टीवी में इसके फुटेज भी कैद है उसके बावजूद पुलिस इसे अब तक पकड़ने में नाकामियाब रही है रिपॉर्ट देखें पुलिस के लिए चुनोती बन गया चोर अकेला ही आता है पूरे इत्मिरान से चोरी करता है सिसी टीवी में कैद भी हो जाता है कई बार कर चुका है चोरी एक अंदाज में करता है चोरी लेकिन आज तक नहीं पकड़ा गया CCTV फुटेज में जो चोर नजर आ रहा है वो जिला पुलिस के लिए एक चरौती बन गया है क्योंकि ये कही बार एक अंदाज में चोरी कर चुका है और लाकों पर हांसाफ कर चुका है CCTV में कैद्वियों है लेकिन अब तक पकड़ा नहीं जा सका है मारे दो दिन का तीन का जो शेल था जो बैंक नहीं गया था खुल बारा लाख बांबे हजार साफ सोच शीयासी रुपया लेगा जो पहले आसिस दुबे था जो खुला गेट वो उपर से आया बोला कि बैया उपर खिड़की खुला है उतने में हम देखे वहां जो काउंटर खुला था सो तो हम बोले लिए कि चावी तो मेरे पास रहता था खुला कैसे चोर ज्वेलर्स के दुकान पर और कपड़ाई की दुकान में चोरी कर चुका है पोलिस ने कहा कि वो जल्दी उसे गरफतार कर लेगी चोरी हुआ था आज दो माहिनल बिचने वाला है इसका भी पता नहीं चला और आज फिर हमारे महला में ही मेरी टाइप से फिर से चोरी हुआ बाबा कमलेश कपड़ा दुकान के यहाँ अब कुछ पैसे लेकर चलेगा अब सेम मेरे घर जैसे चोरी हुआ था वैसे ही चोरी किया अब पिश्रे मुआ लाग से जिसा जिकता है चोर इन दिनों पहली जरूर बना हुआ लेकिन पुलिस भी गरबतारी का मन बना चुकी है ऐसे में उमीद की जानी चाहिए कि चोर जल्द सलाकों की पीछे होगा न्यूस एलेवन भारत के लिए गणवा से आशिस की रिपोर्ट लाइक अंड शेर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन न्यूस लावन भारत सच है तो दिखेगा